दोस्तों आज का जो दिन है हम सभी लोगों के लिए, हमारे यूट्यूब चैनल का जितना भी मेंबर्स है उन सभी लोगों के लिए दोस्तों बहुत ही बड़ा दिन है, क्योंकि आप सभी को तो ये बात नोटिस कर रहे होगे आप सभी लोग, ठीक है, कि 200 के सब्सक्राइबर हमारा कंप्लीट हो चुका है दोस्तों। सब्सक्राइबर कहने में गलती होगा दोस्तों, आप सभी मेरे यूट्यूब फैमिली का मेंबर्स हो दोस्तों। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी लोगों का, जितने भी यहाँ पे लोग इस वीडियो को देख रहे हो, आप सभी के लिए यार ये चीज़ पॉसिबल हो पाया है। एंड अगर आप लोग ऐसे ही सपोर्ट करते रहोगे दोस्तों, हम लोग बहुत आगे जाएंगे। एंड I hope आप लोग मेरे को ऐसे ही सपोर्ट करते रहोगे। मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही हर दिन मेहनत कर करके आप लोगों को नया नया इन्फॉर्मेशन, नया नया अपडेट हर दिन देता रहूँगा। बस आप लोगों को थोड़ा सा सपोर्ट करना है, जैसे ही आप लोग मेरे को पहले से प्यार एंड सपोर्ट दे रहे थे वैसे ही आगे भी देते रहना। I hope आप लोग मेरे को सपोर्ट करोगे आगे भी, ठीक है। एंड जो भी मेरे को यहाँ पे छोटे भाई या फिर बड़े भाई इस वीडियो को देख रहे हैं, वो लोग अगर सोच रहे थे वीडियो बनाने की यूट्यूब के ऊपर एंड पॉपुलैरिटी हासिल करने की, आप सभी लोग कर सकते हो। मेरे को यकीन है आप सभी के ऊपर, आप सभी लोग कर सकते हो। दोस्तों मैंने जब ये चीज़ें शुरुआत किया था तब भी मेरे को कोई यूट्यूबर सपोर्ट नहीं किया था। जो भी आज हूँ मेहनत की दम पर हूँ। एंड आप लोग भी मेहनत करना दोस्तों, मेहनत का फल जरूर मिलता है ज़िंदगी में। एंड अगर आप लोग भी मेहनत करते जाओगे, आप लोगों को कामयाबी, आप लोग भी सक्सेसफुल हो पाओगे। जो भी मेहनत करेगा दोस्तों वो कामयाब जरूर होगा उसके ज़िंदगी में। सॉरी दोस्तों, इतना ज़्यादा बड़ा बोरिंग भाषण मैंने आप लोगों के सामने मार दिया। अभी बात करते हैं अपना अपकमिंग अपडेट के रिगार्डिंग। आप सभी को पता होगा हम लोग इसी टॉपिक के ऊपर तो वीडियो बनाते हैं हर दिन, है ना। तो आज के इस वीडियो के अंदर आप लोगों को गाइस मैं बताने वाला हूँ free fire का सेकंड एनिवर्सरी के बारे में। एंड उसके अंदर आप लोगों को जो जो भी नया इवेंट देखने के लिए मिलेंगे, जो जो चीज़ें देखने के लिए मिलेंगे उसके बारे में, और नया इलाइट पास आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा उसके बारे में भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे दोस्तों। क्योंकि आप सभी को तो ज़रूर से ज़रूर पता होगा हर एक ओबी अपडेट के अंदर दो दो इलाइट पास जरूर आते हैं। एंड नेक्स्ट ओबी अपडेट बहुत जल्दी आने वाला है, उसके अंदर भी आप लोगों को दो इलाइट पास नया देखने के लिए मिलेंगे। उसका सारा आइटम्स हम लोग अभी डिस्कस करने वाले हैं। तो दोनों इलाइट पास के अंदर से आप लोगों को सबसे पहला वाला इलाइट पास के बारे में बताने वाला हूँ। ये है पहले वाला इलाइट पास का लूट बॉक्स। शायद से हो सकता है ये SEASON 28 का हो या फिर SEASON 29 का हो, ठीक है। दोनों का आप लोगों को दिखा दूंगा, 28 एंड 29 का। एंड मेल का बंडल आप लोग देख सकते हो दोस्तों। मेल का बंडल जो है मेरे को अच्छा ही लगा, लेकिन दोस्तों इसके अंदर जब एनिमेशन ऐड हो जाएगा तब आप लोगों को और भी अच्छा लगने लगेगा। लाइटिंग इफेक्ट वगैरह की बात कर रहा हूँ, ठीक है। अभी तो ये पूरा सिंपल दिख रहा है एंड इसका कलर वगैरह भी बहुत ज़्यादा करेक्शन होके आएगा जब ये अपना इंडियन सर्वर के अंदर या फिर जब ये अपना बेसिकली गेम के अंदर ऐड हो जाएगा, ठीक है। ये लीक्स का पीक है तो इसके ऊपर थोड़ा फेड हम लोगों को नजर आ रहा है। बात कर ले अगर लड़की के बंडल के बारे में या फिर फीमेल के बंडल के बारे में, अंग्रेजी, ठीक है। <laughs> तो देख सकते हो आप लोग फीमेल का बंडल भी काफ़ी ज़्यादा मस्त मेरे को लगा। इस बार कोई क्लीवेज वगैरह दिखाने की कोशिश नहीं किया गया है गैरेना की तरफ से।
बिग थम्स अप गरेना को। एंड बंडल जो है काफ़ी ज़्यादा सही है, आप लोग जैसे कि देख सकते हो। मेरा पसंदीदा बंडल है दोस्तों। मैं अगर कोई भी लड़की का कैरेक्टर यूज करता ये बंडल में यूज करता, लेकिन मैं कोई लड़की का कैरेक्टर को आज बेसिक कैरेक्टर में यूज नहीं करता हूँ। बैकपैक वगैरह सब कुछ सारे चीज़ें आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। लेवल थ्री का दिखाया सबसे पहले, ये लेवल टू का है। एंड इसके बाद आप लोगों को ऑब्वियस सी बात है लेवल वन का दिखा दूंगा। एंड इलाइट पास के अंदर ही ये वाला बैकपैक आप लोगों को बड़े आराम से देखने के लिए मिल जाएगा दोस्तों। एंड ये है शायद से एम फाइव हंड्रेड का स्किन, मेरे को नहीं पता, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना दोस्तों ये किस गन का स्किन है। यार मैं भी ना बहुत बड़ा भुलक्कड़ हूँ यार, भूल जाता हूँ कभी कभी, कोई बात नहीं। अभी आप लोग अपने स्क्रीन के सामने नया वाला पैरन का स्किन को भी देख सकते हो, इसी इलाइट पास के अंदर ही आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगा। पैन का स्किन आप लोग देख सकते हो, शायद से नेक्स्ट इलाइट पास के अंदर आप लोगों को देखने के लिए मिल सकता है, मतलब ये वाला इलाइट पास नहीं है, ठीक है। एंड ये वाला गाड़ी का स्किन आप लोग देख सकते हो, उसी थीम के ऊपर बेस्ड है। इसका मतलब आप लोग आराम से समझ सकते हो कि इलाइट पास के अंदर ये वाला बाइक का स्किन जो है, बाइक नहीं था यार, ये वाला गाड़ी का स्किन जो है आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा। भाई साहब बहुत ही तगड़ा इलाइट पास होने वाला है, क्योंकि इतने सारे अच्छे अच्छे प्राइजेस हम लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगे, ठीक है। एंड ये है उसका पैराशूट उस वाला इलाइट पास का। आप लोगों को कैसा लगा मेरे को आप लोग कमेंट सेक्शन में दोस्तों जरूर से जरूर यहाँ पे बता सकते हो। तो एक इलाइट पास को तो मैंने आप लोगों को पूरी तरीके से दिखा दिया, दूसरा वाला जो इलाइट पास है उसका भी लिंक्स मेरे पास है, वो भी आप लोगों को दिखाऊंगा। क्यों छुपाऊंगा यार, क्या दिक्कत होगा मेरे को छुपाने में, मैं दिखा दूंगा, ठीक है। लेकिन उससे पहले एक बहुत ही छोटा सा बात, लेकिन इंपॉर्टेंट है हमारे लिए एंड आप लोगों के लिए भी। अगर आप लोगों ने अभी तक इस वाले वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी इस वाले वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। एंड अगर आप लोग अभी हमारे चैनल के ऊपर पहली बार आ रहे हो तो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लेना। एंड सब्सक्राइब करने के साथ साथ दोस्तों साइड वाला बेल आइकन को दबा के नोटिफिकेशन को भी यहाँ पे ऑल पे डाल देना, ठीक है दोस्तों। बस इतना सा काम आप लोग हमारे लिए कर दो। एंड बिना किसी वक्त को फिर से बर्बाद किए वीडियो के अंदर हम लोग आगे बढ़ते हैं। एंड और एक जो इलाइट पास आप लोगों को दिखाने वाला था मैं, उसका भी लिंक्स आप लोगों को दे देता हूं कि उसके अंदर आप लोगों को कौन कौन सी अच्छे अच्छे आइटम्स देखने के लिए मिल सकते हैं। लेकिन दोस्तों उससे पहले आप सभी के सामने यहाँ पे हमारे चैनल के रिगार्डिंग एक नया चीज़ के बारे में एक अनाउंसमेंट आप सभी के सामने करना चाहूँगा। दोस्तों मैं यह आप सभी से बताना चाहता हूँ, आप लोग तो गेम प्ले वगैरह सब कुछ देख रहे हो ना, ठीक है, जो मैंने वीडियो अपलोड कर रहा हूँ उसका बैकग्राउंड में मेरा गेम प्ले वगैरह सब कुछ चल रहा है। तो आप लोगों को क्या लगता है हम लोगों को क्या लाइव स्ट्रीमिंग शुरू करना चाहिए? अगर आप लोग मेरे को इस तरह से सपोर्ट करते रहोगे ज़रूर से ज़रूर हम लोग लाइव स्ट्रीमिंग शुरू करेंगे। लेकिन दोस्तों इस वाले मेन चैनल के ऊपर मैं लाइव करने की सोच नहीं रहा हूँ, एक दूसरा चैनल बनाऊंगा, उसके अंदर आप लोगों को लाइव स्ट्रीमिंग हर दिन देखने के लिए मिलेंगे। तो यार आप लोगों को इसके बारे में क्या ख्याल है, क्या हम लोगों को लाइव स्ट्रीमिंग करना चाहिए? आप लोग मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर से ज़रूर बता सकते हो। एंड अगर आप लोगों का ख्याल हाँ है या फिर आप लोगों का अगर आंसर हाँ है लाइव स्ट्रीमिंग के रिगार्डिंग, तो ज़रूर से ज़रूर बहुत जल्दी हमारा लाइव स्ट्रीमिंग वगैरह शुरू होने वाला है। एंड उसी के अंदर हम लोग काफ़ी सारे गिव अवे भी करने वाला है 200 के सब्सक्राइबर के स्पेशल, ठीक है।
एंड बढ़ते हैं थोड़ा सा हम लोग वीडियो के अंदर आगे, बताता हूँ आप लोगों को उसके अगले वाला इलाइट पास के अंदर आप लोगों को क्या क्या आइटम देखने के लिए मिलेंगे। अभी आप लोगों को जो बैकपैक्स हो रहा है दोस्तों, मेरे को काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगा ये वाला बैकपैक। लेवल वन टू थ्री का मैंने आप लोगों को दिखा दिया। नेक्स्ट इलाइट पास के अंदर आप लोगों को देखने के लिए मिलेंगे, मतलब SEASON 29 या फिर SEASON 28 वाला ELITE PASS के अंदर। एंड ये होने वाला है आप लोगों का लूट बॉक्स, सर्फबोर्ड एंड यहाँ पे आप लोगों को पैराशूट भी दिख रहा होगा। काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग पैराशूट है इसका। मैं तो इसको डेफिनेटली आज मैं बेस्ट पैराशूट इसको यूज करने वाला हूँ, ठीक है। एंड अभी आप लोग और सारे चीज़ें भी यहाँ पे देख सकते हो, जैसे कि हम लोग और एक लूट बॉक्स के बारे में अभी बात कर लेते हैं दोस्तों, ठीक है। एंड आगे भी आप लोगों को और सारी चीज़ें दिखा देता हूँ, जैसे कि यहाँ पे आप लोग और एक सरबोर्ड भी देख सकते हो उसी इलाइट पास के अंदर ये वाला सरबोर्ड जो है आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगा। एंड आगे चलते हैं दोस्तों वीडियो के अंदर। सारे इलाइट पास के अंदर दो टाइप के बैकपैक देखने के लिए मिलते हैं आप लोगों को। एक तो सिंपल सा मिलता है एंड और एक होता है अच्छा वाला। तो अच्छा वाला तो मैंने आप लोगों को पहले ही दिखा दिया था। बाकी ये जो बैकपैक है ये आप लोगों का सिंपल सा बैकपैक होने वाला है, ठीक है, जिसको कि कोई बंदा उतना ज़्यादा यूज़ नहीं करेगा। बाकी ये जे जी एटीन का स्किन होने वाला है, ठीक है, उसी इलाइट पास के अंदर ही देखने के लिए मिलेगा। एंड ग्रेनेड्स का स्किन भी आप लोग देख सकते हो, काफ़ी इंटरेस्टिंग है, है ना। ओके, तो आगे बढ़ते हैं वीडियो के अंदर। एंड ये देख सकते हो आप लोग पैन का स्किन, भाई साहब बहुत ही शानदार पैन का स्किन इलाइट पास के अंदर आने वाला है आप लोगों को आने वाले टाइम के अंदर। एंड भाई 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 यहाँ पे आप लोगों को मिनी ट्रक का भी स्किन दिया जा रहा है गैरना के तरफ से। बताओ दोस्तों और क्या चाहिए भाई, गैरना तो सब कुछ दे दिया, बहुत सही बात है दोस्तों, ठीक है। अभी बात करते हैं फीमेल के बंडल की रिगार्डिंग दोस्तों। फीमेल का बंडल उतना कुछ खास नहीं लगा मेरे को, लेकिन दोस्तों जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले भी बता रखा है ये एनिमेटेड नहीं है एंड इसके अंदर कलर करेक्शन भी उतना ज़्यादा सही नहीं किया गया है। लेकिन दोस्तों जब भी ये इलाइट पास के अंदर आता है तब हम लोगों को अच्छे से पता चल पाएगा, ठीक ठीक है, कि ये जो बंडल्स है कैसे दिखने वाला है। मेल का बंडल को भी आप लोग देख सकते हो, ब्लैक कलर का है एंड उसके ऊपर आप लोगों को थीम देखने के लिए मिल रहा है थोड़ा थोड़ा सा गोल्डन कलर की, ठीक है, सांप बाप की तरह तो मेरे को लग रहा है बेसिकली। एंड देखते हैं दोस्तों आने के बाद ही हम लोगों को बाकी चीज़ों के बारे में पता चलेगा। एंड दोस्तों ये है अपना नया पेट का स्किन जो ऑब्वियस ही बात है आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगा बहुत ही जल्दी, मतलब वो भी अपडेट के बाद स्किन से आप लोग देख सकते हो तीन से चार स्किन मैंने आप लोगों को दिखा दिया जो कि अपना पेंगुइन पेट पहनने वाला है, ठीक है। वैसे आप लोगों को एक बात बताऊं, पेट इंपॉर्टेंट है, पेट का स्किल इंपॉर्टेंट है, लेकिन दोस्तों कभी भी आप लोग पेट का जो स्किन है उसको इंपॉर्टेंट मत समझना, क्योंकि भाई साहब अगर इंपॉर्टेंट समझ लिए तो बहुत ज़्यादा डायमंड गैराना हड़प लेगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। दोस्तों यार माफ़ करना, थोड़ा जज्बात में बह गया, इसीलिए आठ मिनट नौ मिनट का वीडियो बन गया, उसके लिए भी सॉरी आप लोगों से, ठीक है। लेकिन जो जो इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों को दिया उतना टाइम तो डिजर्व करता है, आप लोगों का टाइम मैंने वेस्ट नहीं किया होगा मेरे को लगता है, ठीक है। एंड दोस्तों यहीं पे वीडियो को हमारा खत्म करते हैं, हम लोग बाकी बात करते हैं बाद में। मैं मिलता हूँ आप सभी से किसी नेक्स्ट फ्रेश आंदा वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अच्छे से खेलते रहो, अपने सारे एनिमीज को चुन चुन के मारते रहो।